नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बात कर रहे हैं जेट एंट्रेंस एग्जाम है, जेट 2019 का पेपर है, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। जो हम इसका फर्स्ट पार्ट है उसके बारे में हम बात कर लिए थे। आप देख सकते हैं ये जेट का ओरिजिनल पेपर है, आप देख सकते हैं कैसा पेपर होता है। ये हमने फर्स्ट पार्ट में भी आपको दिखाया था क्या क्या इसमें इंट्रोडक्शंस भरने होते हैं। ये कुछ हिंदी में लिखे हुए हैं, या आप इनको वीडियो को पॉज करके आराम से पढ़ लेना। आपको पता होगा 120 क्वेश्चन आते हैं, एक जो एक विषय उसमें होता है उसमें 40 क्वेश्चन आते हैं। तो हमने बात कर ली थी फर्स्ट पार्ट में। फर्स्ट पार्ट हमारा एग्रीकल्चर का था, वो हो गया था, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे सेकंड पार्ट की। सेकंड पार्ट में बात करने वाले हैं biology का, biology के जो क्वेश्चन है उनकी। तो फर्स्ट पार्ट और दो फर्स्ट पार्ट देखना चाहते हो तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे जाइएगा और वहाँ से वीडियो देख लीजिएगा। 2018 के वीडियो भी जो इसके 2018 का जेट का पेपर है वो भी वहाँ पे मिल जाएगा, उसका लिंक भी। वेटरनरी करना चाहते हैं, icar, जेट, सभी के लिंक आपको वहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ से जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक देखिए और आपको जो भी वीडियो चाहिए वो देख लीजिए। तो हम बात करने वाले हैं जो जीव विज्ञान है यानी biology है, उसके क्वेश्चनों की बात करने वाले हैं। तो 2019 में जो पहला क्वेश्चन है biology का वो है, आप देख सकते हैं, सर्पगंधा पादप का कौन सा भाग औषधीय महत्व है। जी दोस्तों, सर्पगंधा पादप का कौन सा भाग औषधीय महत्व है? तो दोस्तों औषधीय महत्व है सर्पगंधा का मूल। जी दोस्तों मूल है उसका औषधीय रूप में यूज किया जाता है सर्पगंधा का। सेकंड क्वेश्चन है, अंडाणु के कोरोना और रेडिएटा का भेदन कर अंडाणु कोशिका झिल्ली तक पहुंचने के लिए शुक्राणु के एक्रोसोम द्वारा स्रावित एंजाइम। जी दोस्तों तो ये एंजाइम है दोस्तों हाई हाइल्यूरोनिडेज दोस्तों, हाइल्यूरोनिडेज एंजाइम है दोस्तों। ये एंजाइम अंडाणु के कोरोना रेडिएटा का भेदन कर कोशिका झिल्ली तक पहुंचने के लिए शुक्राणु के एक्रोसोम द्वारा स्रावित एंजाइम है वो हाइल्यूरोनिडेज एंजाइम है। तीसरा है, अल नीनो प्रभाव नहीं देखा जाता। अल नीनो प्रभाव दोस्तों आर्कटिक महासागर में नहीं देखा जाता। जी दोस्तों आर्कटिक महासागर है उसमें अल नीनो प्रभाव नहीं देखा जाता। चौथा क्वेश्चन है, प्रमुख ग्रीन हाउस गैसों में सम्मिलित है। प्रमुख ग्रीन हाउस प्रमुख ग्रीन हाउस गैसों में सम्मिलित है। तो दोस्तों क्या क्या सम्मिलित है? तो दोस्तों इसमें सम्मिलित है सी ओ टू, फोर्थ वाला C O two, N H four, C O two, C H four और N O N two O और सी एफ सी। जी दोस्तों ये है वो ग्रीन हाउस गैसों में सम्मिलित है C O two, C H four, N two और सी एफ सी। पांचवा क्वेश्चन है, उच्च कोटि के विटामिन, खनिज, प्रोटीन एवं स्वस्थ वसायुक्त फसल पैदावार को कहते हैं। जी दोस्तों इसको कहते हैं बायोफर्टिलिगेशन, बायोफर्टिफिकेशन कहते हैं। जी दोस्तों उच्च कोटि के विटामिन, खनिज एवं प्रोटीन वसायुक्त फसल पैदावार को बायोफर्टिफिकेशन कहते हैं। दोस्तों आगे बात करने वाले हैं हम छठे क्वेश्चन की। छठा क्वेश्चन है, जैव उर्वरकों का प्रमुख स्रोत है। जैव उर्वरकों का प्रमुख स्रोत है। जी दोस्तों, इसका आंसर आएगा जीवाणु, कवक और साइनोबैक्टीरिया। जी दोस्तों, इसका आंसर आएगा जीवाणु, कवक और साइनोबैक्टीरिया। पांचवा, सातवां क्वेश्चन है, केंद्रपीत केंद्रपीत के अंडे के अंडे निम्न के लक्षण है। केंद्रपीत के अंडे किसके लक्षण है इनमें से? तो कीट के लक्षण है। जी दोस्तों, केंद्रपीत के अंडे कीट के लक्षण है। आठवां क्वेश्चन है कि इस क्रिया द्वारा पादपों में चूषण बल बनकर रसारोहण करना होता है, वाष्पोत्सर्जन। जी दोस्तों, वाष्पोत्सर्जन के द्वारा पादपों में चूषण बल बनाकर रसारोहण करना होता है दोस्तों, तो वाष्पोत्सर्जन आएगा इसका आंसर आठवें का। नौवां क्वेश्चन है, रासायनिक कीटनाशक की विषाक्तता मापने के लिए परीक्षण प्रजाति के लिए उसकी निर्धारित करना आवश्यक है। क्या निर्धारित करना आवश्यक है? मीथियन लिथज डोज एल डी पचास। जी दोस्तों, ये करना आवश्यक होता है। दसवां क्वेश्चन है, पुनः योगज डीएनए प्रौद्योगिकी में आणविक कैंची किसे कहते हैं? आणविक कैंची कहते हैं दोस्तों रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। जी दोस्तों, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को आणविक कैंची के नाम से भी जाना जाता है। आगे है, बैंगन का लघुपर्णी रोग है, माइक्रोप्लाज्मा पादप रोग है, माइक्रोप्लाज्मा जनित रोग है लघुपर्ण ये। और आगे है कि इनको सही युग्म पहचानिए, सही युग्म पहचानना है आपको। तो दोस्तों सही युग्म पहचानने में इसका आएगा फर्स्ट वाला ऑक्सिन है, वो ऑक्सिन शीर्ष कला, शीर्ष कली का प्रभाव प्रभाविता है, इसका ये ऑप्शन है, फर्स्ट वाला आएगा। ऑक्सिन हार्मोन होता है वह शीर्ष कली का को प्रभावित करता है दोस्तों, तो इसका फर्स्ट वाला आ जाएगा। और आगे बात करते हैं हम ग्यारहवीं बात तेरहवें क्वेश्चन की। मधुमक्खी पालन इस कारण से बहुत अधिक लाभदायक है। मधुमक्खी पालन किसके लिए बहुत अधिक लाभदायक है? परागकण द्वारा कृषि उत्पादन। जी दोस्तों, परागकण द्वारा कृषि उत्पादन के लिए मधुमक्खी पालन बहुत महत्वपूर्ण है। आगे है, निम्न में से कौन सा जैविक नियंत्रण कारक है? जैविक नियंत्रण कारक कौन सा है दोस्तों? पेनिसिलिन जी। जी दोस्तों, जैविक नियंत्रण कारक है पेनिसिलिन जी, पेनिसिलिन जी। आगे है, एक परजीवी खाद्य श्रृंखला में नंबर का पिरामिड सदैव होता है। जी दोस्तों, एक परजीवी खाद्य श्रृंखला में नंबर का पिरामिड सदैव उल्टा होता है, आपको याद रखना है, सदैव उल्टा होता है। जी दोस्तों, खाद्य श्रृंखला में नंबर का पिरामिड सदैव उल्टा होता है, परजीवी खाद्य श्रृंखला में नंबर का पिरामिड हमेशा उल्टा होता है। राजस्थान में पाए जाने वाले वनों का प्रकार है, राजस्थान में शुष्क वन पाए जाते हैं। जी दोस्तों, राजस्थान में शुष्क वन पाए जाते हैं। और आगे है, इस पौधे का वानस्पतिक नाम रिसिनस क्यूनिस है, अरंडी का। जी दोस्तों, रिसिनस क्यूनिसिस अरंडी का वानस्पतिक नाम है। आगे है, पादप ऊतक संवर्धन के लिए कीटाणुहीन वातावरण प्रदान करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों लेमिनर वायु प्रवाह बेंच का प्रयोग किया जाता है, लेमिनर वायु प्रवाह बेंच का उपयोग किया जाता है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, नर कॉकरोच मादा कॉकरोच से निम्न की उपस्थिति में भिन्न होता है। एक जोड़ी एनल स्टाइलिन के कारण नर कॉकरोच मादा कॉकरोच से भिन्न होता है। जी दोस्तों, दूसरा वाला, एक जोड़ी एनल स्टाइलिन के कारण नर कॉकरोच मादा कॉकरोच से भिन्न होता है। आगे बात करते हैं अपन सिले, सिलेंट्रेटा की विशेष दंश कोशिकाओं को कहते हैं निमेटोसिस्ट। जी दोस्तों, सिलेंट्रेटा की विशेष दंश कोशिकाओं को क्या कहते हैं? निमेटोसिस्ट। उनको निमेटोसिस्ट कहते हैं दोस्तों, सिलेंट्रेटा की विशेष दंश कोशिकाओं को। आगे है इक्कीसवां क्वेश्चन, खपरा बीटल ट्रोकोडर्मा ग्रीनेरियम के जीवन चक्र की व्यवस्था जो अनाज को हानि पहुंचाती है। तो खपड़ा बीटल जो ट्रोकोडर्मा ग्रेनेरियम है उसकी लार्वा अवस्था है वो अनाज को सर्वाधिक हानि पहुंचाती है। जीवन चक्र की लार्वा अवस्था है वो सर्वाधिक हानि पहुंचाती है जी दोस्तों, लार्वा अवस्था। आगे है बाजरे का हरित बाली रोग का कारणात्मक सजीव है। बाजरे का हरित बाली रोग है वो स्कोलोस्पोरा ग्रेमेनिकोला के कारण होता है। जी दोस्तों, स्कोलोस्पोरा ग्रेमेनिकोला के कारण होता है। केचुओं में टिपल, केचुए में टिप्लोसोल किस खंड के पश्चात विस्तारित होती है? केचुए में टिप्लोसोल छब्बीसवें खंड के पश्चात विस्तारित होती है दोस्तों। केचुए में टिप्लोसोल छब्बीसवें खंड के बाद विस्तारित होती है। विटामिन बी बारह इन खाद्य पदार्थों से प्राप्त किया जा, किया जा सकता है। विटामिन बी बारह यीस्ट व यकृत से प्राप्त किया जा सकता है। जी दोस्तों, विटामिन बी बारह यीस्ट व यकृत से। जी दोस्तों, यीस्ट व यकृत से प्राप्त किया जाता है विटामिन बी बारह। पूर्णयोगिज, पूर्णयोगिज प्रौद्योगिकी द्वारा निर्मित प्रथम चिकित्सीय उत्पाद है मानव इंसुलिन। जी दोस्तों, पूर्णयोगिज तकनीक द्वारा प्रथम चिकित्सकीय उत्पाद मानव इंसुलिन है। कोशिकाओं के आरएनए का मुख्य भाग इनमें नहीं पाया जाता। कोशिकीय राइबोसोम में आरएनए का मुख्य भाग नहीं पाया जाता, कोशिकीय राइबोसोम। आगे सत्ताईसवां क्वेश्चन, प्राणी जगत का वर्गीकरण निम्न लक्षणों पर आधार पर किया जाता है। संगठन स्तर और सममिति और देह गुहा के आधार पर किया जाता है। जी दोस्तों, प्राणी जगत का वर्गीकरण। आगे है मोटा अनाज किस कुल में होता है? मोटा अनाज दोस्तों पोएसी कुल में होते हैं। आगे है रोगजनकों द्वारा उत्पन्न पादप रोग कहलाते हैं, संक्रामक रोग कहलाते हैं। जी दोस्तों, रोगजनकों द्वारा उत्पन्न पादप रोग संक्रामक रोग कहलाते हैं। कुछ जीवाणुओं द्वारा उत्पादित बीटी आविष स्वयं जीवाणुओं को नहीं मारते क्योंकि आविष निष्क्रिय होते हैं, इसलिए वो जीवाणुओं को नहीं मारते। जी दोस्तों, क्वेश्चन है कुछ जीवाणुओं द्वारा उत्पादित बीटी आविष स्वयं जीवाणुओं को नहीं मारता क्योंकि आविष स्वयं निष्क्रिय होता है। आगे क्वेश्चन है उभयचरों के अभिलक्षण है नम व ग्रंथिलयुक्त त्वचा, नम व ग्रंथिलयुक्त त्वचा। आगे है इच माइट जो मानव में परजीवी होता है वह इसके बीज का कारक है, इस जाति का होता है, सार्कोप्टिस, सार्कोप्टिस का होता है दोस्तों, सार्कोप्टिस का होता है वो। आगे है पर्यावरण की दृष्टि से सुरक्षित एवं प्रभावी कीट नियंत्रण की विधि है फेरोमोन ट्रैप है, फेरोमोन ट्रैप है दोस्तों, पर्यावरण की दृष्टि से सुरक्षित फेरोमोन ट्रैप है। आगे बात करते हैं अपन, द्विनिषेचन होता है। द्विनिषेचन में क्या होता है? युग्मक संलयन और त्रिसंलयन। जी दोस्तों, द्विनिषेचन में युग्मक संलयन और त्रिसंलयन होता है। आगे है निम्न में से कौन सी पादप में जीन स्थानांतरण की विधि नहीं है? जीन स्थानांतरण की विधि कौन सी नहीं है पादप में? कैप्सूलीकरण। जी दोस्तों, कैप्सूलीकरण है वो जीन स्थानांतरण की विधि नहीं है। आगे है आवर्त बीजियों की अभिलाक्षणिक विशेषता है, बीज फल भित्ति के अंदर होते हैं आवर्त बीजियों में। जी दोस्तों, फर्स्ट वाला आएगा। आगे है सैंतीसवां, इनका प्रयोग ऑटोमोबाइल निकास में उत्सर्जित विषैली गैसों को कम करता है, कैटेलिटिक कन्वर्टर, कैटेलिटिक कन्वर्टर।
आगे है, रक्त स्कंदन प्रक्रिया में कौन सा खनिज आयन आवश्यक है? सी ए प्लस दोस्तों सी ए प्लस है, रक्त स्कंदन में आवश्यक है। नर जनन तंत्र में नरलिंग हार्मोन के स्रावण का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन। जी दोस्तों, ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन के द्वारा होता है। चालीसवां क्वेश्चन है, जेंथोमोनास कैम्पेस्ट्रीज पौधा रोग का कारण बनता है। इस दोस्तों सिट्रस कैंकर के कारण होता है, जेंथोमोनास कैम्पेस्ट्रीज सिट्रस कैंकर है। तो दोस्तों ये हो गए अपने biology के क्वेश्चन। नेक्स्ट पार्ट में हम जो chemistry है, रसायन विज्ञान, उसके बारे में बात करेंगे। तो हमने बात कर ली है, तो आप जो वीडियो है, जो एग्रीकल्चर का पार्ट है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और 2018 का पेपर का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर भी यदि आपको कुछ डाउट कंफ्यूजन रहता है, वेटरनरी करना चाहते हैं आप, उसके संबंध में कुछ जानकारी चाहते हैं, तो वो वीडियो भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you दोस्तों।